अरहंत सिद्ध वीतराग परमात्मा निर्ग्रंथ आप्त ज्ञानी सद्गुरुदेव एवं आगम वाणी को भावमय वंदन नमन। भव्य आत्माओं की भव्यता को प्रणाम। हम सुन रहे थे राजकुमार शिव और उनके पिता महाराज का वार्तालाप, जहाँ पर उनके पिता महाराज राजकुमार शिव को, जो कि दीक्षा लेने के लिए तत्पर हो रहे हैं, उन्हें समझाने का प्रयास कर रहे हैं। वे उन्हें अनेक अनेक युक्तियों से दीक्षा लेने से विमुख करना चाहते हैं। वे नहीं चाहते कि उनका इकलौता पुत्र राजकुमार दीक्षा ले ले, इसीलिए वे उन्हें अनेक अनेक माध्यमों से, अनेक अनेक तरीकों से, अनेक अनेक युक्तियों से समझाने का प्रयास करते हैं। और वे कहते हैं कि बेटा, तुम अभी नादान बालक हो, बस तुम्हारे मन में एक लहर उठ खड़ी हुई है और तुम बस उसी के अंदर बहे चले जा रहे हो। तुम्हारे मन में बस एक भावना ने जन्म ले लिया कि मुझे दीक्षा लेनी है, लेकिन तुम अभी जानते ही नहीं हो कि वास्तविकता में दीक्षा लेना कहते किसे हैं, दीक्षा लेना क्या है, कितनी इसके भीतर गंभीरता छिपी हुई है, इन सब बातों से अभी तुम अनजान हो। और फिर अभी तो तुम नादान हो, अभी तुम्हारी उम्र ही क्या है, अभी तो तुम्हारे खेलने खाने के दिन हैं, युवावस्था है, तुम संसार में अभी तो भोग करो, मस्ती करो, मजे करो और उसके पश्चात जब वृद्धावस्था आए उस समय में धर्म को अंगीकार कर लेना, उस समय में धर्म के मार्ग पर बढ़ने की सोचना। लेकिन इस बात को सुनकर राजकुमार शिव कहते हैं कि पिताजी, कौन जानता है कि यह आत्मा इस शरीर को छोड़कर कब दूसरे स्थान पर चली जाए, इसका कोई किसी को भी पता नहीं है कि कब हम सब लोग मृत्यु की आगोश में चले जाएंगे। मृत्यु कभी भी किसी भी पल आ सकती है। वृद्धावस्था तक मृत्यु इंतज़ार करे ही, ये तो कोई आवश्यक नहीं है। इसीलिए आप शुभ कार्य को आगे आने वाले समय तक टालने की बात कर रहे हैं, जो कि बिल्कुल भी उचित नहीं है। शुभ कार्य को तो जितना जल्दी हो उतना ही शीघ्रता से संपन्न कर लेना चाहिए। ऐसा ही एक प्रसंग महाभारत में भी आता है। बहुत ही प्रचलित कथा है कि जब पांचों पांडव वनवास में थे तो उनके वनवास के दौरान एक दिन जब उनका दोपहर का मध्याह्न का भोजन संपन्न हुआ ही था कि उस समय वहाँ पर एक याचक आया और उसने भीम के सामने आकर के भिक्षा की याचना की।
तब भीम ने कहा कि महाराज, इस समय तो हम सबका भोजन संपन्न हुआ ही है, इसीलिए अभी भोजन है नहीं, तो आप ऐसा कीजिएगा कि कल आप समय पर आइएगा ताकि मैं कल आपको निश्चित रूप से जो भी दान है वो मैं आपको निश्चित रूप से दूंगा। तो इस तरह से जब भीम उस याचक को ये बात कह रहे थे कि आप कल आइएगा और कल आप निश्चित रूप से भिक्षान्न प्राप्त करके जाएंगे, यह बात धर्मराज युधिष्ठिर ने सुनी। और तब युधिष्ठिर कथा बताती है कि धर्मराज युधिष्ठिर इस बात को सुनकर बड़े ही प्रसन्न हो गए और खुश होकर के सबको बताते हुए कहने लगे कि तुम लोग जानते हो, भीम ने तो मृत्यु पर विजय प्राप्त कर ली है। भीम को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्यों भ्राता युधिष्ठिर इस तरह की बात कर रहे हैं, मैंने मृत्यु पर विजय भला कैसे प्राप्त कर ली। तब धर्मराज ने बताया कि तुमने उस याचक से कहा कि महाराज आप कल भिक्षा के लिए आना, आपको कल अवश्य ही मैं भिक्षान्न दूंगा। इसका मतलब तुम इतना तो पक्का जानते हो, इतना तो तय है कि तुम कल तक जीवित रहोगे, यानी तुमने कल तक के लिए मृत्यु पर जीत हासिल कर ली है। धर्मराज की यह बात सुनकर भीम को अपनी गलती का एहसास हुआ। उन्हें मालूम हुआ कि सचमुच मैं कैसे निश्चित रूप से ये वादा कर सकता हूँ किसी को कि तुम कल आना, और हम देखें, हम तो कल के भरोसे और ना सिर्फ अगले आने वाले कल के लिए, कितने कितने लंबे आने वाले कलों के लिए, यानी कितने दूर तक के फ्यूचर के लिए हम कितनी प्लानिंग्स करके चलते हैं। जबकि हम सब लोग जानते हैं कि मृत्यु किसी भी पल घटित हो सकती है, लेकिन हम सब एक जो हमारे मन को एक अच्छा लगने वाला भ्रम है, उस भ्रम में ही अपने आप को जलाए चले जाते हैं कि अभी तो बहुत लंबी उम्र है, धर्म करने के लिए तो वृद्धावस्था का समय है, अभी क्यों करना, इतना जल्दी क्या है, इस तरह से भला जवानी में भी कोई दीक्षा लेता है क्या। तो इस तरह से राजकुमार शिव ने जब अपने पिता से कहा कि पिताजी शुभस्य शीघ्रम, जितना जल्दी हो हमें उतना कर लेना चाहिए, और आप कहते हैं कि मैं दीक्षा ग्रहण करने की बात को नहीं समझता, लेकिन मैं जानता हूँ, मैंने अनुभव किया हुआ है, पूर्व में भी मैं इस साधु वृत्ति को अंगीकार कर चुका हूँ और मेरे भीतर उसका अनुभव सजीव है, इसीलिए मैं जानता हूँ। लेकिन पिताजी राजकुमार की ये बात मानने को जैसे तैयार ही नहीं थे। वे कहते हैं नहीं बेटा, तुम्हें साधु वृत्ति के कष्टों का ज़रा भी ज्ञान नहीं है।
तुम्हें पता भी है कि दीक्षा लेने के बाद कितने कष्टों का सामना करना पड़ता है, कितने भयंकर दुख झेलने पड़ते हैं। साधु बनने के बाद में ना सिर्फ तुम्हारी इस शारीरिक आदतों में परिवर्तन होगा, बल्कि तुम्हें पूरे अपने मन को ही बदलना होगा। तुम्हारे शरीर को आज तक आदत पड़ी हुई है, तुम मखमली शैया पर सोते हो, तुम अच्छे-अच्छे गद्देदार कोमल, अ, सिंहासनों पर बैठते हो और दीक्षा लेने के पश्चात तुम्हें उबड़ खाबड़ पथरीली कंकरीली ज़मीन मिलेगी। उसे ऐसी उबड़ खाबड़ ज़मीन पर तुम्हें चलना है, वहीं पर बैठना है, वहीं पर लेटना है। तुम्हारे शरीर को ऐसे ये सब कष्ट सहन करने की आदत नहीं है। और ना सिर्फ ऐसा एक कष्ट है, बल्कि तुमने आज तक हमेशा सुस्वादु व्यंजन ग्रहण किए हैं, मधुर से मधुर रसयुक्त पदार्थ तुम्हारे सामने आते रहे हैं, तुमने सदैव उन्हीं का भोजन किया है, उन्हीं का भोग ग्रहण किया है। लेकिन दीक्षा लेने के पश्चात तुम्हें रूखा सूखा जैसा भी गृहस्थी भोजन बनाते हैं वो भोजन तुम्हें प्राप्त होगा। और फिर सिर्फ इतना ही नहीं, तुम्हें स्वयं घरों घरों में जाकर के भिक्षा मांगनी पड़ेगी, भिक्षावृत्ति को तुम्हें अंगीकार करना पड़ेगा। ये क्या दुख कम है? और फिर तुम्हारे शरीर को आज तक अच्छा स्पर्श की आदत है, कानों को सुमधुर कर्णप्रिय वचन सुनने की आदत है, सभी लोग तुम्हारी सेवा में हरदम तत्पर रहते हैं, लेकिन दीक्षा लेने के पश्चात ऐसा कुछ भी नहीं होगा। ये शरीर जो आज तक जिन आदतों में पला बढ़ा है वो पूरी तरह से उस आदतों को बदलने के लिए तैयार नहीं हो सकेगा। और ये तो मैं सिर्फ शारीरिक आदतों की बात कर रहा हूँ। अगर मन की बात की जाए तो दीक्षा लेने के पश्चात एक व्यक्ति को अपने भीतर की सारी जो सोच समझ है उसको पूरी तरह से बदलना होता है, उसकी पूरी समझ बदलती है, उसकी पूरी दृष्टि परिवर्तित हो जाती है। अगर दीक्षा लेने के पश्चात कोई तुम्हारे विरुद्ध बोलता है, कोई तुम्हें पसंद नहीं करता, कोई तुम्हारे लिए दुर्भावना रखता है, कोई तुम्हारे विरुद्ध षड्यंत्र रचता है, वो चाहे जैसा भी, अ, व्यवहार करे तुम्हारे साथ में, लेकिन फिर भी तुम्हें उसके प्रति अपने मन में ज़रा भी किंचित मात्र भी दुर्भाव नहीं आने देना है। तुम्हें अपने शत्रु पर भी समभाव रखना है। तुम्हारे मन में किंचित मात्र भी वैर का, दुश्मनी का या प्रतिकार लेने का भाव, यानी, अ, उसका रिएक्ट करने की भावना भी तुम्हारे मन में नहीं आनी चाहिए। क्या इतना समभाव तुम रख पाओगे सभी प्राणियों पर? ना सिर्फ ये एक बात है, बल्कि तुम्हें बिल्कुल भी निरर्थक बोलने का ही त्याग करना होगा। एक भी वचन तुम्हारे मुख से अनावश्यक नहीं निकलना चाहिए, अन्यथा वो मृषावाद हो जाएगा। तुम्हें क्या बोलना है, कितना बोलना है, कितना संयत होकर के जीना है, ये सब कुछ का अभ्यास करना होगा, ये सब कुछ सीखना होगा।
और ना सिर्फ इतना बल्कि तुम्हें वहाँ पर कोई भी अपना कहने वाला नहीं होगा। ना तो कोई तुम्हारा वहाँ अपना कोई व्यक्ति होगा कहलाने लायक, और ना ही कोई विषय, कोई वस्तु होगी जिसे तुम अपना मान सको। तुम्हारा अपना वहाँ कुछ भी नहीं होगा। जब एक व्यक्ति पंच महाव्रतों को अंगीकार करता है तो प्राणातिपात विरमण करता है, सभी प्राणियों के प्रति वो समत्व भाव में जिएगा, तभी तो वो समणत्व को ग्रहण कर रहा है, तभी तो वो समणा का साधक हो रहा है। तो वो समणा में जीने के लिए सभी के प्रति समभाव का अभ्यास करेगा। फिर उसके बाद में वो मृषावाद से विरमित होगा, फिर वो अदत्ता दान से विरमित होगा। बिना आज्ञा के जरा सा छोटा सा तिनका मात्र भी उसे ग्रहण नहीं करना है। इतनी जागृति, इतना उपयोग उसे सदैव अपने भीतर बनाए रखना है और उसे कोई अपना कहने वाला नहीं होगा या वो किसी को अपना मान सके ऐसा भी उसके कोई नहीं होगा। मैथुन से भी विरमण किया है और परिग्रह से भी विरमण कर लिया है। उसका, उसके मन में किसी के प्रति अपनत्व का भाव भी नहीं आने देना है। क्या तुम इन सभी इतने कठिन और दुसाध्य गुणों को ग्रहण कर पाओगे? पिता का ये कहना, अपने पुत्र से पूछना और पुत्र को समझाना बिल्कुल ही उपयुक्त है, क्योंकि कई बार व्यक्ति किसी भी कार्य को आरंभ करता है तो बड़े जोश में होता है और तब उसे ऐसा लगता है कि मैं तो बस उस कार्य को पूरा कर ही डालूंगा। लेकिन जब कार्य शुरू करता है, जब उस कार्य में प्रवृत्त होता है, उसके जैसे जैसे भीतर जाता है, उसकी बारीकियों को समझने लगता है, तब उसका वह जोश ठंडा होने लगता है। और यदि प्रारंभ में जोश के साथ होश नहीं था, यदि जागृति नहीं थी, तो वह धीरे-धीरे उस कार्य से उसका उत्साह ठंडा होने लग जाता है, वो उस कार्य से विमुख होने लग जाता है। तो इसीलिए पिता का ये सब समझाना बिल्कुल ही ठीक था, उपयुक्त था। लेकिन शिव कुमार इन सभी बातों को पहले भी अनुभव कर चुके हैं। पिता अभी तक इस बात को नहीं जान पा रहे हैं। यद्यपि शिव कुमार उन्हें बार-बार समझाते हैं कि मैं भली प्रकार से इन सब बातों को समझता हूँ। ऐसा ही एक बहुत ही प्यारा वर्णन मिलता है उत्तराध्ययन सूत्र के 19वें अध्याय मृगापुत्र में। मृगापुत्र अपने माता-पिता से इसी तरह की बात करते हैं। बिल्कुल ही सिमिलर दृष्टांत है, सिमिलर उदाहरण है, जहाँ पर मृगापुत्र को भी एक मुनिराज को देख करके जाति स्मरण ज्ञान उत्पन्न हो जाता है और तब वे भी अपने माता-पिता से दीक्षा लेने की अनुमति मांगते हैं और तब उनके माता-पिता भी उन्हें संयम का महत्व समझाते हैं और संयम पालन करना कितना दुष्कर कार्य है उसके बारे में समझाते हुए वे कहते हैं कि तम बिंतम्मा पियरो सामान्यम पुत्त दुच्चरम गुणाणम तु सहसाइम धारे यव्वाइम भिक्षुणो। अर्थात वहाँ पर मृगापुत्र के दीक्षा की अनुमति मांगने पर माता-पिता उन्हें कहते हैं कि सामन्नम पुत्र दुच्चरम, हे पुत्र समणत्व का पालन करना, समणा का पालन करना अत्यंत दुष्कर है, यानी बहुत ही कठिन है। गुणाणम तो सहस्साइम धारे यव्वाइम भिक्षुणो, यानी जब कोई भिक्षु होता है तो उसको सहस्त्रों गुणों को अपने भीतर धारण करना पड़ता है, यानी उसको कितने, अ, कितना गुणवान होना होगा, उसको अपने आप को कितना ज़्यादा समझदार बनाना होगा, उसकी दृष्टि को पूरी तरह से परिवर्तित करना होगा। इतना आसान काम नहीं है। इसी प्रसंग में एक भजन की पंक्तियां हैं, संयम कोई खेल नहीं जो टीवी में दिखाते हैं, मोम के ये दांत कोमल, चने लोहे के चबाने हैं। राजकुमार शिव के पिताजी ने जब उन्हें समझाने का प्रयत्न किया तब राजकुमार शिव ने कहा कि पिताजी, आप ये जो संयम में कष्ट सहन करने की बात कह रहे हैं, संयम स्वीकार करके बहुत ज़्यादा दुख झेलना पड़ता है, तो ये दुख और सुख, इसकी असली और सच्ची परिभाषा मैं मुनिराज के मुख से पहले ही सुन चुका हूँ। जो घटना एक व्यक्ति के लिए दुखकारी होती है, दुखदाई होती है, वही घटना किसी दूसरे व्यक्ति के लिए सुखकारी हो सकती है। हो सकता है कि एक बात, एक चीज़ किसी व्यक्ति के लिए दुख का कारण बनती हो, लेकिन वही वस्तु या वही बात दूसरे व्यक्ति के लिए सुख का कारण हो सकती है, क्योंकि सुख और दुख ये दोनों ही मनुष्य की मनोवृत्ति पर निर्भर करता है। सुख और दुख हमारे मन की उपज है, इसके अतिरिक्त और कुछ नहीं। रही बात शारीरिक कष्टों को सहन करने की बात, तो शारीरिक कष्टों से वही व्यक्ति घबराते हैं जो कि उन्हें सहन करने से डरते हैं। जो व्यक्ति डरता है, घबराता है, उनसे बचने का प्रयास करता है, उसी को वो कष्ट कष्टकर मालूम पड़ते हैं, उसी के लिए वे दुखदाई बनते हैं। अन्यथा कष्ट तो हो सकता है, लेकिन अगर वो स्वयं उसे स्वीकार करता है और उसे झेलने से डरता नहीं है, घबराता नहीं है, तो वो कष्ट कभी भी उसके लिए दुख का कारण नहीं बन सकते हैं। और मैं मुनिराज के मुखारविंद से इस बात को अच्छी तरह से, अ, समझ करके ग्रहण कर चुका हूँ और मैं ये जान पाया हूँ कि वास्तव में कैसे दुखों को सुखों में बदला जाता है। इस दुनिया में अगर कोई सबसे बड़ी कला है तो वो है दुख को सुख में परिवर्तित करने की कला।
क्योंकि दुख और सुख ये दोनों ही व्यक्ति की मानसिकता पर अवलंबित रहते हैं। तो इसीलिए मैं इन कष्टों को सहन करने के प्रति ज़रा भी घबराता नहीं हूँ। और फिर पिताजी, मैं तो क्षत्रिय पुत्र हूँ, आपने मुझे जीवन के आरंभ से ही, बचपन से ही वीरता के संस्कार दिए हैं। आपने मुझे एक वीर योद्धा बनना सिखाया है और एक सच्चा क्षत्रिय कभी भी रण में सामने रहे हुए शत्रु को देख करके डरता नहीं है, घबराता नहीं है, बल्कि वह तो दृढ़ता से अपने शत्रु का सामना करता है। एक वीर योद्धा कभी भी रण में पीठ दिखाकर भागता नहीं है, ये बात आपने ही मुझे सिखाई है। तो इसीलिए मैं इस मार्ग पर आगे बढ़ूंगा और वीरता के साथ, सदा दृढ़ता के साथ उसी मार्ग पर डटा रहूंगा, पालन करता रहूंगा। ये शारीरिक कष्ट मुझे तनिक भी विचलित नहीं कर सकते हैं। मैं कायर नहीं हूँ पिताजी। मैं इस राजमार्ग पर, जो संयम का राजमार्ग है जिसे कि वीर पुरुष ही अपनाते हैं, मैं इसका वीरता से ही पालन करूंगा और इस पर वीरता के साथ ही आगे बढ़ता रहूंगा। आचारांग सूत्र कहता है, प्रणया वीरा महाविहिम, यानी इस संयम रूपी महावीथी पर वीर पुरुष ही प्रणत होते हैं। तो सचमुच मैं एक वीर पुरुष की भांति इस मार्ग को ग्रहण करूंगा और सदा ही वीरता के साथ उस पर अग्रसर होता रहूंगा। राजकुमार शिव के मुख से इतनी युक्ति संगत तर्कयुक्त बात को सुनकर अब उनके पिताजी अवाक हो गए। अब उनके पास में बोलने को कुछ भी नहीं बचा। वे जुबान से तो चुप हो गए, लेकिन मन में अभी भी उनके द्वंद्व युद्ध चल रहा था। उनके भीतर भावों का तूफान उमड़ घुमड़ रहा था और उनके मन में एक संघर्ष चल रहा था। उनकी भावना जिसके भीतर पुत्र के प्रति मोह है, ममता है, वो पुत्र की ममता उसे अभी भी दीक्षा लेने के लिए अनुमति देने में समर्थ नहीं हो पा रही है। और फिर कैसे वो अपने उस इकलौते पुत्र को दीक्षा लेने की आज्ञा दे सकते हैं जिसकी अभी अवस्था भी युवा है। एक तो इकलौता पुत्र और फिर नवीन युवा अवस्था, ऐसे में वो कैसे उसे दीक्षा लेने की आज्ञा दे दे। मन के भीतर विचारों में बहुत ही भयंकर संघर्ष चल रहा है। एक तरफ पिता के भीतर ये ऊहा पोह और उधर अगर हम उनके माता की स्थिति देखें तो माता की ममता तो कभी भी अपने पुत्र को दीक्षा लेने के लिए अनुमति दे ही नहीं सकती। इस दुनिया में माँ की ममता बहुत प्रसिद्ध है कि माँ के मन में पुत्र के प्रति इतना अधिक मोह रहता है, इतनी अधिक ममता रहती है कि माँ के सामने हमारा कोई भी लॉजिक काम नहीं करता।
राजकुमार शिव अपने पिता के साथ तो फिर भी वार्तालाप कर पा रहे हैं, उन्हें स्वयं भी समझाने का प्रयास कर रहे हैं, पिताजी समझाते हैं तो वे भी युक्ति युक्त तरीकों से अपने पिता को पुनः समझाने का प्रयास कर रहे हैं। लेकिन माँ के सामने तो हम सभी लोग जानते हैं कि हमारे कोई भी लॉजिक्स काम नहीं करते, कोई भी तर्क माँ की ममता के आगे फीका पड़ जाता है। चाहे हम कितनी भी रैशनल बातें कर दें, लेकिन हमारी माता किसी भी बात को सुनना ही जैसे नहीं चाहती है, क्योंकि माँ की ममता ही इतनी अधिक होती है अपने पुत्र के लिए। और ऐसा क्यों कहा जाता है कि माँ की ममता, ममता तो पिता के हृदय के भीतर भी होती है, लेकिन फिर भी माँ की ममता विशेष रूप से इसलिए प्रसिद्ध होती है क्योंकि एक माँ अपनी संतान को नौ महीने अपने भीतर धारण करती है और फिर उसका बड़े ही चाव के साथ लालन पालन करती है और उसे इतना अधिक अपना मान लेती है, यानी कि माँ अपने पुत्र के साथ में अपने आप को आइडेंटिफाई कर लेती है, वो अपनी आइडेंटिटी अपने पुत्र में देखती है। इसीलिए तो कहते हैं कि माता के प्राण अपनी संतान में बसते हैं, यानी वो अपने आप को अपने पुत्र में ही अपना प्रतिरूप पाती है, तो वो इतनी अधिक आइडेंटिटी उसकी बन जाती है कि अब उसे अगर पुत्र को अलग जाने की कोई बात कही जाए या पुत्र स्वयं भी अगर जाना चाहे तो वो इस बात के लिए सहज रूप से स्वीकार नहीं कर पाती, क्योंकि वो उसका अपना रूप हो जाता है, अपने आप के साथ इतना गहरा तादात्म्य बना लेती है कि वो स्वयं को उससे अलग करने की बात सुन ही नहीं पाती। यहाँ पर भी राजकुमार शिव की माता की ऐसी ही स्थिति हुई। ये सब बातें सुनकर माता तो जैसे मूर्छित ही हो गई, मूर्छित होकर के गिर पड़ी, क्योंकि माता की ममता इस बात को सुनकर सहन ही नहीं कर पाई कि पुत्र दीक्षा लेने की अनुमति मांग रहा है, कैसे भला ये मुझसे अलग हो सकता है। अब ऐसी विचित्र स्थिति उत्पन्न हो गई। राजकुमार शिव के पिताजी ने इसके लिए कोई उपयुक्त समाधान सोचा और फिर उन्हें एक उपाय भी सूझ गया। उन्होंने अपने ही नगर के अंदर रहने वाले एक जिनदास नाम के श्रावक जी को बुलाया, जो कि जिन धर्म के प्रति आस्थावान थे, श्रावक थे और शास्त्रों को जानते थे। जिनदास श्रावक को बुलाया ताकि वो राजकुमार शिव को समझा सके और दीक्षा लेने से विमुख कर सके। अब श्रावक जी वहाँ पर आए और आकर के राजकुमार से कहने लगे कि राजकुमार, सबसे पहले तो मैं आपके वैराग्य भाव की अपने अंतःकरण से सराहना करता हूँ, क्योंकि धन्य भागी होते हैं वे लोग जिनके भीतर वैराग्य का भाव जागृत होता है।
और आपके भीतर वैराग्य का भाव जागृत हुआ है। इस बात के लिए मैं आपकी अनुमोदना करता हूँ, सराहना करता हूँ। लेकिन आपके माता-पिता महाराज और महारानी आपकी दीक्षा लेने की बात सुनकर ही अत्यधिक कष्ट पा रहे हैं। उन्हें बहुत दुख हो रहा है इस बात को सुनने मात्र से ही। और अगर माता-पिता को इतना अधिक कष्ट हो रहा है कि वे आपको किसी भी तरीके से दीक्षा लेने के लिए अनुमति देना नहीं चाहते हैं और माता-पिता की अनुमति लिए बगैर आप दीक्षा लेंगे तो यह भी योग्य नहीं होगा। और माता-पिता की अनुमति वे सच्चे हृदय से तो आपको दे ही नहीं पा रहे हैं, और अगर अंतःकरण से वो आपको आज्ञा नहीं दे रहे हैं तो उनकी बिना आज्ञा के दीक्षा लेना योग्य नहीं होगा। और अगर ज़बरदस्ती आग्रह करके, जिद करके अथवा दबाव डाल करके आप किसी भी तरीके से उन्हें मना लेंगे दीक्षा की अनुमति देने के लिए, तो भी क्या वो सच्ची भाव आज्ञा कहलाएगी? नहीं। जब तक वो अपने हृदय से इस बात को स्वीकार ना कर ले और हार्दिक रूप से आपको अनुमति ना दे दे, तब तक आपको दीक्षा नहीं लेनी चाहिए। आपके सामने अनेकों महापुरुषों के उदाहरण हैं। स्वयं प्रभु महावीर स्वामी की जीवन गाथा हमने पढ़ी है और उससे हमें ज्ञात होता है कि भगवान महावीर स्वामी ने जब ये जाना कि उनके माता-पिता को उनके प्रति अत्यधिक मोह है और माता-पिता को उनके अभिनिष्क्रमण की बात से कितना अधिक दुख होगा, तो यह सोच करके ही उन्होंने उसी समय संकल्प कर लिया कि जब तक माता-पिता जीवित रहेंगे तब तक मैं संयम ग्रहण करने की, अभिनिष्क्रमण करने की बात ही नहीं करूँगा। स्वयं प्रभु महावीर ने भी माता-पिता की जीवित अवस्था में दीक्षा ग्रहण नहीं की। जब माता-पिता का स्वर्गगमन हो गया, उसके पश्चात भगवान महावीर ने अपने बड़े भ्राता नंदीवर्धन से दीक्षा की अनुमति मांगी, लेकिन बड़े भ्राता नंदीवर्धन ने भी उन्हें आज्ञा नहीं दी। उन्होंने कहा कि अभी तो माता-पिता का देहावसान हुआ है, मैं उस दुख से भी उबर नहीं पाया हूँ और अभी तुम फिर से राजमहल छोड़ करके जाने की बात करते हो। तब भगवान महावीर ने भी अपने परिजनों का, अपने स्वजनों का, अपने गुरुजनों का सम्मान करते हुए दो वर्ष तक गृहस्थ अवस्था में रहना स्वीकार कर लिया था। यद्यपि वे उस गृहस्थवास में सिर्फ बाहर से थे, भीतर से तो वो पूर्णतया विरक्त हो चुके थे। तो उसी प्रकार से आप भी राजकुमार भीतर से पूर्णतया विरक्त हो चुके हो, लेकिन आपके सामने ऐसे ऐसे महापुरुषों के उदाहरण हैं जो कि भीतर से विरक्त होते हुए भी अपने गुरुजनों की इच्छा को सम्मान देते हुए गृहस्थ अवस्था में ही रहे। अंतर्गत दशांग सूत्र में वर्णन आता है, तीन खंड के अधिपति वासुदेव श्री कृष्ण के प्यारे भ्राता गज सुकुमाल का। गज सुकुमाल भी भगवान अरिष्ट नेमी के पास में प्रव्रजित होना चाहते थे। अनुमति मांगी, लेकिन माता देवकी, जिसको कि बहुत मन्नतें करने के पश्चात ये पुत्र उपलब्धि हुई थी, सहज काम नहीं था। वो इतना लाड, इतना दुलार उनका अपने सबसे छोटे पुत्र गज सुकुमाल के साथ था कि वो कैसे उसे अनुमति दे दे। माता की अनुमति नहीं मिल रही थी और ना ही स्वयं उनके बड़े भ्राता श्री कृष्ण महाराज चाहते थे कि उनका भाई दीक्षा ले ले, लेकिन गज सुकुमार को तो दीक्षा लेनी ही थी। किंतु फिर भी उन्होंने आग्रह नहीं किया, उन्होंने अपनी बात रखी। माता पिता और भ्राता नहीं मान रहे थे। उन्होंने कहा कि गज सुकुमाल, ठीक है, तुम्हें दीक्षा लेना है तो लेना, किंतु पहले हम तुम्हें राज्यश्री से युक्त होकर के देखना चाहते हैं, यानी कि हम चाहते हैं कि तुम्हारा राज सिंहासन पर अभिषेक किया जाए। जिस तरह से एक राजा का अभिषेक किया जाता है, वैसा ही तुम्हारे ऊपर भी मुकुट लगाया जाएगा और हम तुम्हें राजा के रूप में देखना चाहते हैं। उन्होंने सोचा कि जब राज मुकुट इसके सिर पर रख दिया जाएगा, राज्याभिषिक्त हो जाएंगे, तो उसके पश्चात इनके भीतर का ये भाव स्वतः ही चला जाएगा, विमुख हो जाएंगे संयम ग्रहण करने से। लेकिन गज सुकुमाल ने स्वीकार कर लिया, क्योंकि उनके गुरुजनों की इच्छा थी और अगर वो आग्रह करते हैं, ज़बरदस्ती करते हैं, तो आग्रह करना भी एक तरह की सूक्ष्म हिंसा ही है। आग्रह, विग्रह और संग्रह, ये तीनों ही हिंसा ही कही जाती है, क्योंकि आग्रह जब व्यक्ति किसी चीज़ का करता है, जब हम किसी भी बात के लिए दबाव डालते हैं, प्रेशराइज करते हैं, तो वो एक तरह का हिंसा का कारण बन जाता है। इसीलिए वह अपने आप में आग्रह एक सूक्ष्म हिंसा है। दूसरा है विग्रह। विग्रह का मतलब होता है लड़ाई झगड़ा, जो कि स्पष्टतः हिंसा है। और तीसरा है संग्रह। अत्यधिक मात्रा में जब हम किसी चीज़ का संग्रह करते हैं तो वो संग्रह भी हिंसा का कारण बनता है, स्पष्ट है। तो इसीलिए आग्रह, विग्रह और संग्रह ये तीनों ही हिंसा के कारण बनते हैं, इसीलिए हिंसा कहलाते हैं। और आप तो सर्व प्रकार से प्राणातिपात से विरमित होने की बात कर रहे हैं, तो आप भला आग्रह कैसे कर सकते हैं? और जब तक माता-पिता सहर्ष अपनी हृदय की भावना के साथ अंतःकरण से आपको अनुमति ना दे, तब तक आपको दीक्षा ग्रहण करना उचित नहीं है।
श्रावक जिनदास ने सिर्फ इतना ही नहीं समझाया, उन्होंने और भी अनेकों उदाहरण दिए और उन्होंने कहा कि राजकुमार, हम देखें माता मरुदेवी हुए, भगवान ऋषभ देव की माता, प्रथम तीर्थंकर आदिनाथ की माता, वे भी तो गृहस्थ अवस्था में ही थी और उन्होंने केवल ज्ञान को, मुक्ति को उपलब्ध कर लिया। और फिर प्रथम चक्रवर्ती भरत सम्राट जो कि छह खंड के अधिपति है, लेकिन उन्होंने भी शीश महल में ही केवल ज्ञान को प्राप्त कर लिया, यानी कि वे सब गृहस्थ वेश में ही थे। गृहस्थ लिंग से भी तो सिद्ध गति को प्राप्त किया जा सकता है। हमारे यहाँ पर सिद्ध गति को प्राप्त करने के अनेक भेद बताए गए हैं। पंद्रह भेदी सिद्धा जिन्हें कहा जाता है, उनमें एक भेद गृहस्थ लिंग सिद्धा भी है। तो गृहस्थ अवस्था में रहते हुए भी कोई व्यक्ति स्वयं को सर्व कर्मों से, बंधनों से मुक्त कर सकता है। माता मरुदेवी का उदाहरण है, भरत चक्रवर्ती का उदाहरण है। इसका मतलब ये नहीं कि व्यक्ति गृहस्थ अवस्था में ही रहे, लेकिन यदि वह भीतर से पूर्णतया विरक्त हो चुका है, अगर उसके भीतर ये समझ जागृत हो गई है और उसके भीतर अनासक्ति घटित हो गई है, पूर्णतया ईमानदारी के साथ में अगर वो अनासक्त हो गया है, उसके भीतर ममता की बुद्धि छूट गई है, तो आचारांग सूत्र कहता है कि जे ममाइय मईम जहाई से जहाई ममाइयम, अर्थात जिसके भीतर से ममता की बुद्धि छूट गई उसका ममत्व भाव भी निकल गया। यानी ममता बुद्धि का छूटना बड़ी बात है, अन्यथा हम एक चीज़ को छोड़ने के लिए पहले हम उसे ग्रहण करने के लिए आतुर रहते हैं। जैसे कि संसार के ज़्यादातर जीवों की अवस्था होती है कि सारे सुख सुविधा, सुख साधन मुझे मिल जाए, और फिर दूसरी तरफ कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इन्हें छोड़ने के लिए आतुर रहते हैं कि ये सब कुछ घृणित है, इन्हें त्याग देना है। तो दोनों में ही व्यक्ति समत्व में नहीं है, मध्य में स्थित नहीं है, दोनों ही आग्रह है। एक को ग्रहण करने का आग्रह है तो एक को त्याग की पकड़ है। त्यागने की भी पकड़ व्यक्ति के भीतर नहीं होती है। अगर एक व्यक्ति समदृष्टि हो जाए तो उसके भीतर किसी भी प्रकार का आग्रह शेष रहता ही नहीं है। और आप तो अपने भीतर पूरी तरह से अनासक्त हो चुके हैं, आपके भीतर इतनी समझ विकसित हुई है, इसीलिए आपके लिए यही श्रेयस्कर है कि आप माता-पिता को दुखी ना करें, क्योंकि आप तो दुख के असली और वास्तविक स्वरूप को समझते हैं, लेकिन आपके माता-पिता जब तक इस बात को स्वीकार नहीं करते हैं तब तक वे दुखी ही होते चले जाएंगे। इतना मेरा आपसे निवेदन है, बाकी आपको जो श्रेयस्कर लगे आप उसी का पालन कीजिए। जम संयम तम समायरे, जो आपके लिए श्रेयस्कर हो उसका आचरण कीजिए, लेकिन मेरा निवेदन अवश्य ध्यान में रखिए। श्रावक जिनदास की ये सब बातें सुन करके अब राजकुमार शिव के ऊपर इन बातों का क्या असर हुआ, क्या उनके भीतर कुछ परिवर्तन हुआ, उनका संकल्प दीक्षा लेने का बदला अथवा वे फिर भी दीक्षा ग्रहण कर लेते हैं, उनके भीतर की मनोवृत्ति अब किस दिशा की ओर आगे बढ़ती है, सुनते हैं उसको अगले भाग में। आज इतना ही। जय हो, ओम शांति।